Knowledge Fatafat में मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो गाइज आज आएगा ए के टू के इन सभी छात्रों का रिजल्ट। रिजल्ट में आखिरकार देरी क्यों हो रही थी इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, साथ ही किनका रिजल्ट आज की डेट में आएगा इसके बारे में बात करेंगे, और रिजल्ट अपडेट वाला काम जो है डिग्री डिस्ट्रीब्यूशन का, मार्कशीट अपलोड के बारे में सभी जो काम रुका हुआ था तीन अगस्त तक, वो काम आपका एक बार फिर से स्टार्ट कर दिया गया है। उसके साथ ही तीसरी बड़ी अपडेट आ रही है कि ए के टी यू के नए कुल सचिव बनाए गए हैं। नए कुल सचिव कौन है, सेमेस्टर एग्जाम के नियम में कुछ बदलाव किए गए हैं जो कि कुलपति जी ने बताया है। तो सारी अपडेट के बारे में बारी बारी से बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहले फटाफट से हम लोग जान लेते हैं कि जो डिग्री मार्कशीट का काम है वो स्टार्ट हो चुका है और ए के टी यू के नए कुल सचिव कौन बनाए गए हैं, सेमेस्टर एग्जाम में क्या बदलाव हुआ है, उसके बाद हम लोग रिजल्ट के बारे में बात करते हैं। थोड़ी नज़र इस पर डाल लेते हैं। देखिए उनतीस तारीख से लेकर तीन अगस्त तक ये काम बंद था। कल चार अगस्त था, आज पाँच अगस्त है। तो कल चार अगस्त को धीमे धीमे कार्य स्टार्ट हुआ है। आज की डेट से आपका जो डिग्री वाला काम था, मार्कशीट वाला काम था, रिजल्ट अपडेशन का कार्य था, ये सुचारू रूप से स्टार्ट हो चुका है, समझ गए। बाकी बात करते हैं ए के टी यू के नए कुल सचिव के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ए के टी यू के जो नए कुल सचिव है सचिन सिंह जी, ए के टी यू के नए कुल सचिव बनाए गए हैं। यहाँ पर देख सकते हो आपके पुराने जो कुल सचिव थे, यहाँ पर देख सकते हो पहले कौन था कुल सचिव, नंदलाल सिंह थे। अब इनकी विदाई हो चुकी है और आपके जो नए कुल सचिव हैं सचिन सिंह जी हैं। तो आप लोग ध्यान से याद कर लीजिए क्योंकि अपनी यूनिवर्सिटी का कुलपति कौन है, कुल सचिव कौन है, ये जानना जरूरी होता है। तो सचिन सिंह जी ए के टी यू के नए कुल सचिव बनाए गए हैं। अब बात करते हैं सेमेस्टर एग्जाम में जो बदलाव किया गया उसके बारे में। तो यहाँ पर देख सकते हो सेमेस्टर एग्जाम में एक अपडेट आई है अभी कल की डेट में कि ए के टी यू परीक्षा के दौरान कक्ष निरीक्षक नहीं रख सकेंगे मोबाइल। मतलब कुलपति जी ने साफ साफ कहा है कि अब जो गार्डी करते हैं क्लास में टीचर, वो लोग जो मोबाइल रखते थे, चाहे वो एंड्रॉयड फ़ोन हो चाहे नॉर्मल फ़ोन, वो लोग अपने जेब में मोबाइल नहीं रख सकते। मतलब स्टूडेंट तो मोबाइल जमा करते ही थे, अब टीचर भी मोबाइल जमा करके तभी क्लास में एंट्री लेंगे और अपनी ड्यूटी निभाएंगे, समझ गए। तो ये अपडेट आ रही थी। बाकी आपको पता होगा दूसरा कि चालीस से ज़्यादा विद्यार्थी एक क्लास में नहीं बैठेंगे, ये सब चीज़ें हो गई। अब बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। वहीं पर गाइज अगर हम लोग रिजल्ट के बारे में बात करें तो तीन तारीख के बाद से कल चार अगस्त था। आपको पता होगा बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आज रिजल्ट आएगा, चार तारीख को रिजल्ट आएगा, चार अगस्त को। लेकिन कल सुबह से शाम तक मैंने कोई वीडियो नहीं डाली, सिर्फ इसीलिए क्योंकि मुझे लग रहा था कि कल चार अगस्त को रिजल्ट नहीं आएगा, क्योंकि तीन तारीख तक काम रुका था। तो चार तारीख को धीमे धीमे काम सुचारू रूप से होता तो चांसेस कम थे। लेकिन आप लोगों के, सभी लोगों के अंदर यही था कि सर सेवेंटी परसेंट चांसेज है कल आ जाएगा रिजल्ट चार अगस्त को, लेकिन कल रिजल्ट नहीं आया। तो रिजल्ट आज आपका आ सकता है, जहां तक मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूं। देखो इसमें कोई ऑफिशियल नोटिस तो आई नहीं है, अपना ओपिनियन मैं बताऊं नाइन्टी परसेंट चांसेज है कि आज ए के टू किसी न किसी कोर्स का रिजल्ट जारी करेगा। मोस्ट ऑफ द चांसेज है कि b pharma थर्ड ईयर का रिजल्ट आज डिक्लेयर कर दिया जाएगा। बाकी जैसा भी होगा वो आपको पता चल जाएगा। रिजल्ट पाँच बजे शाम के बाद ही अपडेट होगा अगर आएगा तो। यहाँ पर देख सकते हो कल चार अगस्त को एक सर्कुलर आया था, सेलिब्रेट किया जाता, सेलिब्रेट किया जा रहा था आज़ादी का अमृत महोत्सव, शायद इसी वजह से रिजल्ट ना अपडेट किए हुए ये लोग। तो आज की वेट हम लोग कर लेते हैं। इसके पहले अगर आप लोग देखोगे रिजल्ट आए हुए कई दिन हो चुके हैं, मतलब कम से कम सात से आठ दिन हो चुके हैं रिजल्ट आए हुए। तो आज आपका बी फार्मा थर्ड ईयर का रिजल्ट आ सकता है, उसके बाद एम सी ए का भी नंबर आ जाएगा, समझ के। बाकी देखते हैं शाम तक जैसे ही रिजल्ट आता है ट्राई करूँगा आपको सबसे पहले बताऊँगा। और हाँ, जितने लोग इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किए हैं, आप लोगों की भलाई के लिए बता दूँ, विशाल प्रजापति इक्यावन अड़तालीस, मतलब Vishal Prajapati five one four eight, ये इंस्टाग्राम की आईडी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, जाके वहाँ पर फॉलो कर लो आप लोग। जैसे रिजल्ट आता है आप लोग मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा, नहीं तो मैं इंस्टाग्राम पर स्टोरी भी डाल दूंगा, यूट्यूब से पहले स्टोरी भी डाल दूंगा कि रिजल्ट आ चुका है। जिनके रिजल्ट में जो भी गड़बड़ी रहेगी, आप लोग अगर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके क्वेश्चन करोगे तो आपको रिप्लाई कर दूंगा, मैं आपके सवालों के जवाब दे दूंगा। पहली शर्त ये है कि देखो भाई, जो बिना फॉलो किए मैसेज करेगा उसका रिप्लाई पॉसिबल नहीं है। ऑलरेडी पचास से साठ सौ मैसेज ऐसे डेली आते हैं, तो उसमें रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता। तो पहले मैं उन्हीं को प्रायोरिटी दूंगा जो फॉलो किए रहेंगे, क्योंकि हर इंसान अपना यार प्रॉफिट चाहता है, आप लोग समझ सकते हो बात को। तो इसीलिए तो अगर आप लोग फॉलो करके मैसेज करोगे आपको आ, कुछ समय में मिल जाएगा रिप्लाई। ऐसा नहीं है कि आप लोग, कुछ लोग होते हैं रिप्लाई मैसेज करके फॉलो करके मैसेज करते हैं, दो चार घंटे वेट करेंगे रिप्लाई नहीं मिलेगा, बोलेंगे सर कि मैं अनफॉलो कर रहा हूँ, आप रिप्लाई नहीं देते। मेरे दोस्त, हम भी फ्री होंगे तभी आपको रिप्लाई देंगे, आपको with in twenty four hours reply मिल जाएगा, आप टेंशन ना लो। फॉलो करके आप लोग मैसेज कर लीजिएगा, जैसा भी रिजल्ट आता है। उम्मीद करता हूँ सबका रिजल्ट बढ़िया आएगा। मैं तो ऐसा नहीं चाहूँगा किसी की बैक वैक लगे, क्योंकि थर्ड ईयर के स्टूडेंट अच्छे होते हैं बी फार्मा वाले। तो चलिए देखेंगे कैसा रिजल्ट आता है, रिजल्ट आने के बाद डिस्कस किया जाएगा। आप लोग अपना रिजल्ट, अपने कॉलेज का नेम, अपना नेम भेज सकते हो मुझे इंस्टाग्राम। रिजल्ट आने के बाद अगर आप लोग चाहते हो कि वीडियो में, अगले वीडियो में रिजल्ट आने के बाद आपका रिजल्ट मैं वीडियो में शो करूं, अगर आप एग्री हो तो आप अपना नाम, अपने कॉलेज का नेम, अपना रिजल्ट भेज के बोल सकते हो कि सर ये मेरा रिजल्ट है, आप वीडियो में शो करिए, तो मैं आपका रिजल्ट वीडियो में शो कर दूंगा कि भाई इस स्टूडेंट का, इस कॉलेज का बंदा है, इतना मार्क्स इनका आया है। अगर आप लोग एग्री हो तो कमेंट सेक्शन में भी बता देना। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।